हेलो दोस्तों, Mithila Zone में आप सभी का स्वागत है। इससे पिछले वीडियो में मैंने आप सभी को बताया था लहरियासराय दरभंगा से लेकर सहरसा जंक्शन तक बनने वाले नए रेल लाइन के बारे में, जो कि यहाँ के क्षेत्रवासियों के लिए एक नया सौगात है। इस साल का तो दोस्तों ये सबसे बड़ा तोहफा दिया है हमारे दरभंगा के सांसद गोपाल जी ठाकुर ने जो है इस बात का ट्वीट करके जो है सभी को बताया था कि दरभंगा से सहरसा वाया जमालपुर मुसहरिया के रास्ते से जो है एक नया रेल लाइन बनने वाला है, जिसकी लंबाई जो है करीब 100 किलोमीटर की होने वाली है। ये जानकारी दोस्तों मैंने आप सभी को अपने पिछले वीडियो में दिया था और आज के इस वीडियो में आप सभी को जो है इस नए रेल लाइन के बारे में कुछ नई नई जानकारियाँ देने वाला हूँ। तो आप सभी इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो ऐसे ही और वीडियोस के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आप वीडियो जहाँ से देख रहे हो हमें अपने गाँव का नाम जो है कमेंट में जरूर बताइएगा, जिससे कि हमें पता लगे कि हमारी वीडियो जो है कहाँ कहाँ तक पहुँच रही है। इस रेल लाइन के बनने के बाद जो है यहाँ के लोगों को बहुत सारे नए नए फ़ायदे होने वाले हैं। जैसे कि सबसे पहला तो फ़ायदा ये है कि दरभंगा से लेकर सहरसा तक की दूरी जो है सिर्फ तीन घंटे की हो जाएगी और उसके बाद जो है नए नए रेलवे स्टेशन बनेंगे और नए नए यात्रियों को जो है ट्रेन में सफ़र करने का मौका मिलेगा। सभी के गांव के पास से जो है ट्रेन का सफ़र होगा। आइए दोस्तों सबसे पहले जानते हैं आज की इस वीडियो में कि ये जो है नया रेल लाइन लहरियासराय से लेकर सहरसा तक किन किन जगहों से होकर गुजरने वाली है। तो लहरियासराय से ये रेल लाइन चालू होगी, उसके बाद जो है मैं आप सभी को सूत्रों के हिसाब से अभी जो भी जो नाम आ रहे हैं सामने की इन जगह के पास से जो है ये रेल लाइन गुजरने वाला है वो सभी बताने वाला हूँ। तो सबसे पहला नाम आता है लहरियासराय के बाद देकुली, उधरा, खेरा, बिठौली, शंकररोहर, हावीडीह, सहजनपुर, केन्होली, मलोल, कहुआ, जगदीशपुर, शिवनगर घाट, कुर्थी कसरेर, पुनः घनश्यामपुर, लगमा, रईसरी, किरतपुर, तकवाड़ा, जमालपुर, मुसहरिया, महिषी, बनगांव और उसके बाद जो है सहरसा। तो दोस्तों ये सभी जो है जगहों के नाम थे, काफ़ी ज़्यादा अजीब थे थोड़े बहुत तो, लेकिन दोस्तों ये सब जो है जगह के नाम है। अगर आप सभी जो है इन सभी जगहों में से किसी जगह का नाम जानते हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर आप सभी के घर के आसपास से जो है ये रेल लाइन जा रही है तो उसके बारे में हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अभी जो है फ़िलहाल सहरसा से दरभंगा के बीच में कुल मिलाकर जो है दो रेल लाइन है, जिसमें कि जो सबसे पहली वाली रेल लाइन है वो जाती है सहरसा से पहले समस्तीपुर और उसके बाद जो है समस्तीपुर से सहरसा, जिसकी लंबाई जो है कुल मिलाकर 175 किलोमीटर के आसपास है। दूसरी रेल लाइन है सहरसा से दरभंगा वाया सुपौल, Saraigarh, निर्मली, झंझारपुर, उसकी लंबाई जो है कुल मिलाकर जो है 145 किलोमीटर है। लेकिन ये जो नया रेल लाइन है जो कि बनने वाला है लहरियासराय से सहरसा के बीच में, इसकी लंबाई जो होने वाली है सिर्फ 100 किलोमीटर, जिससे कि जो है सहरसा से दरभंगा का सफ़र सिर्फ 3 घंटे का हो जाने वाला है। और दोस्तों काफ़ी सारे लोग जो है इस बात पूछ रहे थे कि ये रेल लाइन जो है कब तक बनकर तैयार हो जाएगा, ये लहरियासराय से सहरसा तक का नया रेल लाइन। तो ये बात जो है कहना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि ये बिहार है, यहाँ पर जो है एक ट्रेन कब आएगा उसके बारे में यहाँ किसी को पता नहीं रहता। फिर तो ये एक नया रेल लाइन है 100 किलोमीटर का, जो कि ये कब तक बनेगा आने वाले 5 साल 6 साल में कुछ कहना मुश्किल है। इसीलिए जो है इस पर जो है अभी फ़िलहाल तो कोई जवाब नहीं है, ना ही इसका कोई अभी फ़िलहाल डेडलाइन आया है। और इसको जो है आने वाले समय में इसके रिलेटेड जो है काफ़ी सारे नए नए काम होने वाले हैं। तो मैं अपने चैनल के माध्यम से पूरा कोशिश करूंगा कि आप सभी को जो है इस रेल लाइन के बारे में जो है सारे छोटे बड़े अपडेट्स जो है ज़रूर पहुंचाया जाएगा। उसके लिए आप सभी हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और दोस्तों अगर आप सभी हमारे क्षेत्र के कुछ रेल संबंधित खबर को हम तक पहुंचाना चाहते हैं तो नीचे आप सभी को जो है डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, जहां से आप सभी क्लिक करके जो है अपनी खबर को जो है मुझ तक पहुंचा सकते हो, जिससे कि मैं अपने चैनल पर जो है उन खबरों को दिखा सकूं। तो जल्दी से जाकर जो है अपना कुछ खबर भेजिए। चलिए दोस्तों मिलता हूँ आप सभी से बहुत जल्द एक नए वीडियो पे एक नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए ऐसी और वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल पर बने रहे।
तो फिलहाल हमारा ट्रेन खुल चुका है निर्मली से।
जय हिंद, जय भारत, जय Mithila.